ये बहुत ही सुंदर और क्रिस्पी बने हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी और आलू से बनने वाले रिंग्स। ये बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनेंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक उबला हुआ आलू, एक कप सूजी, लाल मिर्ची, नमक, हल्दी, थोड़ा सा पुदीना और साथ में एक पीस हमने ब्रेड लिया है, इसको हम क्रम करेंगे। साथ ही इसके इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। सबसे पहले आलू को हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे, बिल्कुल बारीक। ये आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब हम ब्रेड को मिक्सी में एक बार चलाकर इसका क्रम बनाएँगे। ये ब्रेड को मिक्सी में चला के हमने क्रम तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और सूजी को हम भूनेंगे। पैन में एक चम्मच तेल हमने डाल दिया है। अब हम इसमें सूजी डालकर इसको भुनेंगे। इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें भुनना है, नहीं तो सूजी जल जाएगी। सूजी अच्छे से भुन गई है। इसको भुनते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे मसाले, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्ची और इसमें डाल देंगे जितनी हमने सूजी ली थी उतना ही पानी, एक कप हम इसमें पानी डालेंगे। इसको लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए हम पकने देंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम सूजी देख लेते हैं। ये अच्छे से फूल गई है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। ये बाउल में हमने निकाल लिया है। अब इसमें ये जो हमने आलू को कद्दूकस किया था इसमें मिक्स करेंगे। आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसमें हम थोड़ा सा नमक मिर्ची और मिलाएँगे क्योंकि हमने आलू ऊपर से मिलाए हैं। और अब इसको हाथों से अच्छे से मैश करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा हम ब्रेड क्रम मिलाएँगे। अगर आपका ये मिक्स पतला हो तो ब्रेड क्रम ज़्यादा भी मिला सकते हैं। ये डिपेंड करेगा आलू के ऊपर, आलू आपके कैसे हैं। अगर उसमें पानी है तो ब्रेड क्रम ज़्यादा लगेगा। इसमें हम ये डाल देंगे पुदीना।
और थोड़ा सा ब्रेड क्रम और मिलाएंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये टाइट डो बनके तैयार हो गया है। ऐसा ही टाइट हमें चाहिए होगा। ये ब्रेड क्रम थोड़ा सा बच गया है, ये डिपेंड करेगा आलू के ऊपर। अगर उसमें पानी होगा तो ये ज़्यादा लगेगा, अगर ये नॉर्मल है तो कम ही लगेगा। अब हम पैन में ऑयल गरम करने रखेंगे और साथ-साथ इसके रिंग्स बनाएंगे। अब हम इस मिक्स में से थोड़ा सा पेड़ा लेंगे, प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और इसको अच्छे से पेड़ा बनाकर बेलेंगे। इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही ये रहेगा। अब इसके रिंग्स कट करेंगे। आप कुछ भी ले सकते हैं, एक ढक्कन ले सकते हैं, इस तरह का कोई कटर अगर आपके पास हो तो वो यूज कर सकते हैं। साथ में हम लेंगे एक छोटा सा ढक्कन और इसको सेंटर में से होल कर देंगे। ये इस तरह से रिंग बनकर तैयार हो जाएंगे। इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये सभी रिंग्स हमने कट करके तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको डीप फ्राई करेंगे। तेल गरम हो गया है, इसमें अब हम रिंग्स डालेंगे। एक बार में कढ़ाई में जितनी आएगी उतने ही हमें डालने हैं। इसको छेड़ना नहीं है, जब ये अपने आप तल के ऊपर आ जाएंगे उसके बाद इसको हम टर्न करेंगे। देखिए ये तैर कर अपने आप ऊपर आ गए हैं। अब हम इसको टर्न करेंगे। ये हमने निकाल लिए हैं। देखिए कितने गोल्डन और क्रिस्पी बने हैं। ये रिंग्स बनकर तैयार हो गए हैं। ये बहुत ही सुंदर और क्रिस्पी बने हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.